Good morning all of you. देखिए, जो आज का हमारा टॉपिक है alternating current, जो चैप्टर चला हुआ हमारा 12th physics का, उसका ये वीडियो बड़ा ही इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम की दृष्टि से। जो आपके एंट्रेंस टेस्ट होते हैं नेक्स्ट कोर्सेज में एडमिशन के लिए, जैसे आईआईटी, जेडब्ल्यू, जेडब्ल्यू मेंस वगैरह वगैरह, जो भी आप एडमिशन के लिए कहीं भी अप्लाई करते हो, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो भी होता है, या जो बोर्ड के एग्ज़ाम होते हैं, उनमें ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाला है। इसमें हम जो है डिस्कस करेंगे जो alternating current है हमारा, उस चैप्टर के की पॉइंट्स, मेन मेन पॉइंट्स क्या हैं। एक ही वीडियो में पूरा लेसन कंप्लीट करेंगे हम आज। और इसमें जो भी इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, और जो भी ट्रिक्स बनती हैं वो भी हम इसी वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो छोटे-छोटे फार्मूले हैं और वीडियो को पूरा देखिए और आपको आनंद भी आएगा। आपने जो है हर फार्मूले को बारीकी से समझना है। तो चलिए हम शुरू करते हैं हमारा जो आज का टॉपिक है की points and important formula for the numericals. और हमारी ये एनसीईआरटी की बुक चल रही है और उसको हम एक अच्छे तरीके से, बेहतरीन तरीके से आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। बच्चों की अक्सर शिकायत रहती है कि एनसीईआरटी बुक हमें समझ में नहीं आती, लेकिन एनसीईआरटी बुक बहुत अच्छी है। देखिए, चलो हम समझते हैं आज का जो टॉपिक की पॉइंट्स और इम्पोर्टेंट Formula. आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Physics.edu.rajender। चैनल को लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक की पॉइंट्स। बिल्कुल आसान है, ध्यान से देखिए। देखिए, जब हम वीडियो शुरू करने से पहले हम करंट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। करंट क्या होता है? The current whose magnitude change with time and the direction reverse periodically is known as alternating current. हमें alternating current की ये डेफिनेशन पता है। तो जैसे हमारे पास ये है, ये देखिए डायरेक्शन जो है इसकी बार बार चेंज हो रही है एक फिक्स टाइम ऑफ इंटरवल के बाद। तो इस तरह का जो करंट होगा उसको हम बोलेंगे alternating current. और इसको देखिए हम रिप्रेजेंट करते हैं साइन या cosine function of time, sine या कोसाइन फंक्शन ऑफ टाइम के उससे हम इसको रिलेट करते हैं। तो ये हम थोड़ी देर बात करेंगे, पहले हम शुरू करते हैं हमारा करंट से ही बात करेंगे। हम इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, आई।
Q by T. Q क्या है चार्ज, टी क्या है टाइम। और क्यू हमारे पास हमें पता है एन ई होता है, इसलिए एन ई बाई टी भी हम कर सकते हैं जब इलेक्ट्रिक करंट की हम बात करते हैं। ठीक है, ये हमारा फर्स्ट Formula है, इंपॉर्टेंट Formula है, ध्यान से देखिए। सेकंड, आई क्या है यहाँ पे, strength of the current, Q क्या है चार्ज, टी क्या है टाइम। रेजिस्टेंस में हम ओम लॉ यूज करते हैं, V is equal to I R होता है, यहाँ से आर निकालेंगे तो V divide by I. V क्या है पोटेंशियल डिफरेंस, आर क्या है रेजिस्टेंस, और सी क्या है हमारे पास कैपेसिटेंस, या हम कंडक्टेंस निकालते हैं तो इस तरह से निकालेंगे। देखिए C is equal to one by R, ये कंडक्टेंस का हमारे पास Formula है। पोटेंशियल देखिए हम कैसे निकालते हैं, V is equal to I R, और V का मतलब पोटेंशियल डिफरेंस, I का मतलब करंट, कई बार छोटा आई ले लेते हैं स्मॉल लेटर, कई बार कैपिटल ले लेते हैं। यदि हमारे पास रेजिस्टेंस में लोड दिया गया हो, किसी लेंथ के अनुसार दिया गया हो, तो हम रेजिस्टेंस निकालते हैं rho into L by A, rho into L by A, जहाँ पे आर क्या है हमारे पास resistance of the wire, rho क्या है रेजिस्टिविटी या स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, और एल क्या है length of the wire, A क्या है the area of the cross section of the wire. जैसे हमारे पास कोई ये वायर है, इसमें यदि हमें इसका रेजिस्टेंस निकालना है तो रो एल बाई ए जितनी इसकी लेंथ है और डिवाइड में इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया। एरिया हमारे पास क्या होता है पाई आर स्क्वायर, एरिया क्या होता है पाई आर स्क्वायर, यदि हम सर्कुलर की बात करते हैं। आप लेते हैं variation of resistance with temperature का Formula, बड़ा इंपॉर्टेंट Formula है। Variation of resistance with temperature, जब टेम्परेचर और रेजिस्टेंस दोनों साथ में होते हैं तो आर टी मतलब resistance at temperature T is equal to R naught, या कई बार आर जीरो बोल देते हैं, इसका मतलब resistance at temperature zero into में one alpha one plus alpha T. Alpha क्या है temperature coefficient of the resistance. अब रेजिस्टिविटी का formula with temperature, variation of resistivity with temperature, rho T resistivity at temperature T degree centigrade, is equal to rho, rho क्या है, resistivity at zero degree centigrade into one plus alpha T. Alpha वही हमारे पास क्या है, टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टिविटी। इसको दूसरे तरीके से भी हम लिख सकते हैं जब हम इसके अंदर वैल्यू पुट करते हैं, <clears throat> यानी कि अल्फा यदि हम यहाँ से निकाल लेते हैं तो अल्फा क्या आएगा, rho T minus rho naught, यानी कि रो जीरो, और ये क्या है rho naught T into T, और ये क्या आ जाएगा हमारे पास पर डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, देखिए कंडक्टिविटी क्या होती है, रेजिस्टिविटी का रिसिप्रोकल होती है, उसका उल्टा होती है, यानी कि कंडक्टिविटी क्या है हमारे पास वन बाई रो, और रो यदि हम निकालनी है यानी कि रेजिस्टिविटी यदि हम दूसरा निकालना हो तो, तो वन बाई सिग्मा आ जाएगा हमारे पास, यानी कि sigma is equal to one by rho, where ये सिग्मा क्या है कंडक्टिविटी, रो क्या है रेजिस्टिविटी। आप पोटेंशियल देखिए, जब हमारे पास आई और आर की बात करते हैं, ईएमएफ के बाद जब आती है बात, तो पोटेंशियल क्या है, E M F minus I R, E M F minus R, जहाँ पे वी क्या है पोटेंशियल डिफरेंस, ई क्या है E M F of the cell, R क्या है internal resistance of the cell, और कैपिटल आर क्या है external resistance of the R. इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। देखिए I is equal to E divide by R plus R, यदि हम आई की वैल्यू पुट कर देते हैं तो ये इस तरह से भी हम इसको लिख सकते हैं, करंट जब हमें निकालना हो। केस टू, जब बैटरी चार्ज हो रही हो तो पोटेंशियल क्या होता है, V is equal to E plus I R, ठीक है। अब थोड़ा सा किरचॉफ्स लॉ के बारे में करते हैं। किरचॉफ फर्स्ट लॉ, इनके जिसको हम जंक्शन रूल बोलते हैं, टोटल करंट क्या हो जाएगा zero at any junction, total current क्या रहेगा zero, sum of the all current is equal to zero. Second law जो हमारे पास लूप रूल होता है उसमें V is equal to I R होता है हमारे पास, V is equal to I R, वो टोटल क्या रहेगा जीरो रहेगा। अगर हमें इसका बैलेंस पॉइंट निकालना हो व्हीटस्टोन ब्रिज का तो P by Q is equal to R by S, जहाँ पे पी क्यू आर एस क्या है resistance of the bridge, metre bridge जब हमें ये बात Formula आता है X by R is equal to L one by L two is equal, अब इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं X by R is equal to L divide by hundred minus L one, क्योंकि मीटर ब्रिज में टोटल लेंथ वन मीटर होती है। यदि मान लो एक साइड की हम यहाँ तक एल मान लेते हैं तो दूसरी क्या हो जाएगी हमारे पास हंड्रेड माइनस एल होती है, क्योंकि ये टोटल हंड्रेड होती है। और रजिस्टिविटी यदि उसकी निकालनी हो तो X A divide by L, और ए क्या है हमारे पास एरिया, इसलिए पाई स्क्वायर आ गया, तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, जहाँ पे रो क्या है resistivity of the wire, X resistance of the wire, A area of the cross section of the wire, L length of the wire. Potentiometer में देखिए क्या होता है, E M F, E M F cell in the secondary circuit, E S secondary circuit, E M F, E S का मतलब सेकेंडरी में, तो ये हमारे पास फार्मूला रहेगा आई रो एल। अब comparison of E M F of two cell का फार्मूला हमारे पास ये है, E M F of first cell divide by E M F of second cell, ratio किसका आ गया L one by L two, जहाँ पे ई वन, ई वन क्या है E M F first cell, E two E M F of second cell, L one L two balancing length of individual cell respectively, ठीक है ना। और इंटरनल रेजिस्टेंस यदि हमें निकालना है, इंटरनल रेजिस्टेंस यदि हमें निकालना है तो सिंपल फार्मूला और इंपॉर्टेंट फार्मूला ये याद कर लीजिए, R is equal to L one minus L two into में आर डिवाइड बाई एल टू, या R is equal to E minus V divide by V into R. अब जब हम इसको सीरीज ग्रुपिंग ले लेते हैं इंडिविजुअल में एन आइडेंटिकल सेल की, तो टोटल ई एम एफ हमारे पास क्या होता है N E, total E M F N E, total resistance N R, और टोटल रेजिस्टेंस दोनों को जोड़ दो, एक तो हमारे पास एन आर और टोटल आर जो कैपिटल होता है, एन क्या हो जाएगा फिर ये R plus N R, R plus N R. तो करंट इसके इस सीरीज ग्रुप में क्या रहेगा, जब करंट होता है N E divide by R plus N R, यानी कि V is equal to I R होता है हमारे पास, V is equal to I R होता है, तो आई क्या आ जाएगा वी बटे वी डिवाइड बाई आर, तो आई क्या आ जाएगा हमारे पास V divide by R, V क्या है हमारे पास N E total E M F, और आर क्या आ जाएगा total resistance R plus N R. तो ये इस तरह से फार्मूला इसको यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, यदि हम आर जो है यानी कि जो कैपिटल आर है वो स्मॉल आर से बहुत ज़्यादा ले लें, यानी कि आर की वैल्यू हम बहुत छोटी कर देते हैं, तो इस केस में ये क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, नेग्लिजिबल हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा N E divide by R. अब पैरेलल ग्रुपिंग के लिए फार्मूला देखिए, पैरेलल ग्रुपिंग में क्या करते हैं एन आइडेंटिकल सेल, वही सेम हमारे पास I is equal to N E divide by R plus N R, और उसमें देखिए क्या था I current, इसमें क्या था ध्यान दीजिए, देखिए जब एन आइडेंटिकल सर्किट थे तो इसमें I is equal to N E और आर प्लस एन आर, तो हमारा डिफरेंस देख लीजिए दोनों में, ये इसमें ये करंट था और इसमें अब क्या आ गया, ये आ गया हमारे पास, ऊपर तो एन ई है लेकिन नीचे क्या आ जाएगा ये आर जो है इंटरचेंज हो गए हमारे पास, ठीक है ना। यानी कि मैक्सिमम करंट जब निकालना हो तो हमारे पास क्या आ जाएगा, मैक्सिमम करंट का मतलब जब कैपिटल आर स्मॉल हो स्मॉल are से, तो N E divide by R रह जाएगा हमारे पास, क्योंकि आर जब छोटा हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, नेग्लिजिबल हो जाएगा। आई वही current, E E M F, R external resistance, R internal resistance, N number of the cells. Next point देखिए, रजिस्टिविटी एंड कंडक्टिविटी किस तरह से हम निकालते हैं, जुड़ी हुई है। दूसरा formula R is equal to M divide by N E square tau into L by A, ठीक है, जहाँ पे रो की वैल्यू क्या है हमारे पास, M divide by N E square tau. Rho is called the resistivity or specific resistance. S I unit क्या है हमारे पास, ओम मीटर। कंडक्टिविटी का फार्मूला भी उसका हमारे पास रेजिस्टिविटी का उल्टा हो जाएगा, ठीक है ना। अब एस आई यूनिट ऑफ क्या है हमारे पास, ओम, ये देखिए, या महो लिख देते हैं कई बार, या ऐसे भी लिख देते हैं, आप चेक कर लीजिएगा। जहाँ पे एक्स क्या है, known resistance of the given wire, ये हमारे पास बैलेंसिंग कंडीशन के लिए हो जाएगा। alternating current, अब देखिए alternating current क्या है, दोबारा से हम आते हैं। An alternating current is a current which continuously change in magnitude and periodically reverse in direction. Here L zero is the peak value of the AC. अगर हमें एवरेज वैल्यू निकालनी है एसी की तो क्या होगा, आई ऑफ एवरेज जीरो होती है टोटल। आई ऑफ एवरेज क्या होती है, जीरो होती है। Average value of AC taken over the complete cycle is zero, ये आप नोट कर लीजिए। तो अब बात करें हम alternating current के बारे में। तो यानी कि ऐसा करंट जिसका मैग्नीट्यूड जो है चेंज होता रहता है और डायरेक्शन भी चेंज होती रहती है पीरियोडिकली, तो हम उसको बोलते हैं alternating current. और ये साइन या कोसाइन की क्या होती है हमारे पास, फंक्शन होती है, सिनुसोइडल फंक्शन बोलते हैं इसको। और यदि हमें इंस्टेंटेनियस वैल्यू निकालनी है करंट की एट एनी टाइम, तो हम लेते हैं I is equal to I naught into में ओमेगा टी प्लस फाइव, और वोल्टेज हमारे पास V is equal to V naught sine omega T. कई बार हम लिख देते हैं I is equal to current में हम I is equal to I naught sine omega T या कोस ओमेगा टी, याद रखेंगे इसको, I is equal to sine omega T. और आई नाट क्या है, पीक वैल्यू, यहाँ पे आई नाट क्या है हमारे पास, पीक वैल्यू, we नाट भी क्या है, पीक वोल्टेज ऑफ ए सी। और omega is called the angular frequency, omega क्या है हमारे पास, एंगुलर फ्रिक्वेंसी। और देखिए एंगुलर फ्रिक्वेंसी यदि आप निकालना चाहते हैं तो एंगुलर फ्रिक्वेंसी यानी कि ओमेगा का जो Formula है हमारे पास two pi divide by T, और ये किसके बराबर होता है हमारे पास, two pi divide by T, वो होता है टू पाई एफ, यानी कि जो हमारी फ्रिक्वेंसी होती है। सिमिलरली अल्टरनेटिंग ईएमएफ हमारे पास क्या हो जाएगा, अगर हमें अल्टरनेटिंग ईएमएफ निकालना है तो अल्टरनेटिंग ईएमएफ निकालने का हमारे पास सेम Formula है, जिस तरह से ये निकालते हैं V is equal to V naught sine omega T होता है ना, तो वो हो जाएगा हमारे पास E is equal to E naught sine omega t. ये क्या आ जाएगा हमारे पास, अल्टरनेटिंग ईएमएफ, या कोस ओमेगा टी भी ले सकते हैं। ये साइन और कोसाइन की फंक्शन होती है। Clear point. Mean value, average value जब हम निकालते हैं of AC is that steady current which when pass through a circuit for a half the time period, ठीक है ना। और हम उसको मैथमेटिकली कैसे लिखते हैं, जो हमारे पास मीन वैल्यू और एवरेज वैल्यू होती है उसको लिखने के लिए हमारे पास क्या देखिए, R M S value of current, R M S value of current, तो वो किसके बराबर होती है, I R M S, तो और वो किसके, I naught divide by under root two, I naught divide by under root two. Mathematically ये लिखते हैं हम हमारे पास। और अब देखिए इम्पीडेंस क्या होता है, Z is equal to V by I, और जब पीक वैल्यू की बात आएगी तो V naught divide by I naught, इसको हम मेजर करेंगे ओम में। ये इम्पीडेंस होगा। रिएक्टेंस निकालना है तो रिएक्टेंस हम का फार्मूला हमारे पास X L is equal to omega L या X C is equal to one by omega C. ये हमारे पास रिएक्टेंस हम निकालते हैं जब एक तो हमारे पास हो गया कैपेसिटेंस के थ्रू और दूसरा क्या हो गया हमारे पास एल के थ्रू, ठीक है ना। और average value of A C zero over a complete cycle of A C, ये आप याद रखेंगे। और mean value of alternating E M F वो क्या होता है हमारे पास, mean value of alternating E M F is that steady value of E M F which will send the same amount of charge through the circuit in half time period of AC of alternating EMF and does in the same time through the same circuit. Mathematically यदि आप उसको देना चाहते हैं किसको, mean average value of current alternating current की, तो वो हमारे पास क्या होती है, ई एम लिखते हैं हम उसको शॉर्टकट में E M, mean value of E M F, तो वो होती है two E naught divide by pi. इसको जब आप सोल्व करेंगे तो zero point zero six three six आएगा, ठीक है। इसको सोल्व करेंगे जब आप ई नॉट हमारे मतलब पाई की वैल्यू पुट करके इसको आप सोल्व कर सकते हैं। और जब हम एल सी आर सीरीज की बात करते हैं तो फार्मूला हमारे पास क्या रहेगा, जेड इज इक्वल टू यानी कि इम्पीडेंस अंडर रूट में R square plus under root में X minus X C minus X L का स्क्वायर। और जब हमें टेंजेंट निकालना हो इसके तो हमारे पास ये फार्मूला हो जाएगा tangent pi X C minus X L divide by R. और रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी यदि आपने निकालनी है तो उसका फार्मूला क्या होता है, one by under root L C. ये क्या है फार्मूला हमारे पास रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी का।
रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी के लिए फार्मूला है हमारे पास ये। क्वालिटी फैक्टर का फार्मूला हमारे पास क्या है, omega R into L divide by R. अब देखिए पावर इन एसी सर्किट का फार्मूला क्या है, V R M S I R M S into cos phi. ये किसका है, power in AC circuit, power in AC circuit. और जहाँ पे कोस फाई की वैल्यू क्या है, आर बाई जेड, यानी कि जो पावर फैक्टर है। कई बार पावर फैक्टर की वैल्यू एक पॉइंट एक नंबर में आ जाती है, तो पावर फैक्टर आप सिंपली डिफाइन कर सकते हैं कोस फाइव, यानी कि R by Z, power factor इसको हम बोलते हैं। क्लियर पॉइंट। इसके बाद value of alternating current and voltage कैसे लेंगे, देखिए इंस्टेंटेनियस वैल्यू क्या होती है हमारे पास, ध्यान से देखिए। It is the value of the alternating current and voltage at instant time T. किसी भी टाइम, एनी टाइम टी पर हम जब कोई वैल्यू लेते हैं तो वो इंस्टेंटेनियस वैल्यू कहलाती है। पीक वैल्यू क्या होती है, maximum value of the voltage E naught and current I naught in a cycle are called peak value. E naught को हम इस तरह से लिखेंगे और आई नॉट को हम किस तरह से लिखेंगे, इस तरह से लिखेंगे। तो ये क्या होती है, maximum value of the voltage E naught और current I naught in a cycle is called peak value. Mean value और average value of AC, it is defined as the value of direct current which send the same charge in a circuit in the same time as sent by the given alternating current in its half time period. ठीक है ना, तो और वो हमने अभी लिखा है वो किसके बराबर होती है, mean value average value of AC of current की जब लेंगे तो टू आई नाट, देखिए एक बार लिख लीजिए, जब करंट के लेते हैं तो हमारे पास होता है टू आई नाट, अभी बताया था हमने, two I naught divide by pi. और जब ई एम एफ का लेना हो तो आई नाट के स्थान पे टू ई नाट आ जाएगा ई एम एफ के लिए, डिवाइड बाई पाई। और जब इसको आप सॉल्यूशन करते हैं दोनों का, इसका सॉल्यूशन भी और इसका सॉल्यूशन के टू बटे पाई, टू बटे पाई की वैल्यू हमारे पास क्या रहेगी, यदि हम दो बटे पाई है जो हमारे पास टू बटे पाई को मैथमेटिकली सॉल्व करते हैं तो उसका आंसर हमारे पास कितना आएगा, zero point zero six three, zero six three six, यानी कि point zero six three six इसकी वैल्यू आएगी। ठीक है ना, ये आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, फेज डिफरेंस बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखिए। Phase difference between the E M F यानी कि voltage and current in an AC circuit. A diagram that represent the alternating current and voltage of the same frequency as a rotating vector या फेजर बोलते हैं, along the proper phase angle between them is called the phasor diagram. देखिए हम इसको ये फेजर डायग्राम दिया गया, इसको एक बार ध्यान से समझ लीजिएगा इसको हम किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए जब हमारे पास एंगल देखिए यहाँ से हमारे पास जो है ये साइनोसॉइडल वेव है हमारे पास, तो जब एंगल ज़ीरो होता है तो फिर हम फेजर डायग्राम इस तरह से हम शो करेंगे, यानी कि वो एंगल क्या ले रहा है, ज़ीरो। देखिए ये हमारे पास Formula है, V is equal to V, voltage के लिए V is equal to, एक मिनट देख लीजिए क्या होता है, V is equal to V naught sine omega T, ये Formula होता है जो हमने सबसे नीचे लिखा हुआ है, ये ध्यान देखिए ये जो लिखा हुआ है V is equal to V naught sine omega T, sine omega T note कर लीजिए, इसी से हमारा सारा पॉइंट आएगा। देखिए यहाँ से ये वाला पॉइंट, देखिए जब हम जीरो लेंगे, यानी कि जब फेजर डायग्राम यहाँ से शुरू होगा, जीरो से शुरू होता है हमारे पास साइनोसॉइडल वेव, तो यदि हम वी की मतलब जो एंगल है हमारे पास ये डिपेंड करता है एंगल पर, एंगल कितना है, जीरो डिग्री है या नाइन्टी डिग्री है या पाई बाई टू है। तो जब हम जीरो डिग्री पर लेंगे तो यहाँ पे साइन जीरो ओमेगा टी हमारे पास, यानी कि ये कितना हो गया, जीरो हो गया हमारे पास। तो साइन जीरो हमारे पास रखेंगे तो वो क्या रह जाएगा हमारे पास, वी नोट रह जाएगा। We is equal to क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, सारे का सारा क्या हो जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो उस केस में हमारे पास क्या रहेगा, फेजर डायग्राम एक स्ट्रेट लाइन में रहेगा और वो उसी डायरेक्शन में रहता है, सेम टू सेम। जब हम एंगल चेंज करते हैं, एंगल देखिए एंटी क्लॉक वाइज चलेगा, इसमें एंगल एंटी क्लॉक वाइज चलेगा। जब हम 45 डिग्री का एंगल लेते हैं, जब हम क्या लेते हैं 45 डिग्री का जब हम एंगल लेंगे तो एंगल देखिए यहाँ से बनेगा, यहाँ पे यदि हम 45 डिग्री ले लेते हैं, जब इसमें जो हमारे पास V is equal to ये वाला है, V is equal to V naught sine omega T, इसमें हम 45 डिग्री रखेंगे। जब हम इसमें 45 डिग्री रखते हैं तो वैल्यू हमारे पास 45 डिग्री रख के क्या रहेगी, उसमें वैल्यू आप पुट करेंगे तो वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, ये आएगी, सेकंड वाली वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, ठीक है ना। फिर हम क्या करेंगे, 90 डिग्री वैल्यू पुट करनी है हमने, फिर क्या करेंगे तो 90 डिग्री, देखिए ये मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे, वोल्टेज का आ जाएगा, पीक हो जाएगी। तो फिर वही हमारे पास इसमें V is equal to V naught sine 90 degree value put करेंगे। तो इस तरह से हम इसके बाद हमें फिर देखिए वन, इसके बाद हम लेंगे यहाँ पे 45 डिग्री और ऐड कर दो 95 में, 135 लेंगे। फिर हमें लेना है 180 पर, फिर वहाँ हमें लेना है यहाँ पे जो एंगल यहाँ पे बनता है हमारे पास बीच में, फिर हम लेंगे 270 पर, और फिर यहाँ से लेंगे तो ये एक कंप्लीट साइकिल हो जाएगा हमारा 360 पर, एक कंप्लीट साइकिल हो जाएगा 360 पर। और इस तरह से हम ग्राफ इसका जिस तरह कैसे समझेंगे, देखिए पहले हमने कितना लिया जीरो डिग्री पर, ठीक है ना, तो जीरो डिग्री पर हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा V is equal to V naught. फिर हमें लेना है 45 डिग्री पर, तो 45 डिग्री पर हमारे पास फिर ये वैल्यू आ जाएगी और फेजर डायग्राम हमारे पास इस तरह से बनेगा, अगर यहाँ से बनाना चाहिए 45 डिग्री पर, ठीक है। फिर हम क्या लेंगे 90 डिग्री पर, तो 90 डिग्री पे हमारे पास क्या आ जाएगा, ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो जाएंगे, यानी कि जो हमारे पास ये किसके वाई एक्सिस जो पॉजिटिव है उसके पैरेलल में आ जाएगा। और तो जब 180 डिग्री की वैल्यू हम पुट करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, दोबारा से ये वाला फंक्शन आ जाएगा जो ये हमारे पास दिया गया है। तो 180 डिग्री पर हमारे पास ये आ जाएगा। फिर हम थोड़ा एंगल और बढ़ाएंगे, 180 डिग्री से हम फिर क्या लेंगे, इसमें 45 डिग्री ऐड करेंगे तो 225 डिग्री वैल्यू पुट करते हैं। तो फिर हम इसी, इसी इक्वेशन में आपने बार बार वैल्यू पुट करते जानी है। तो फिर हमारा जो है जो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन ही चलता जाएगा। फिर हम ये कितने लेंगे मैक्सिमम पे 270 डिग्री वैल्यू पुट करनी है। इक्वेशन हमारी यही रहेगी V is equal to V sine omega T. तो इस तरह से ये फेजर डायग्राम हमारा एक हा सर्कल जो है कंप्लीट करता है कितने पर, 360 डिग्री पर ये कंप्लीट कर लेता है अपना एक साइकिल। तो इस तरह से ये चलता जाएगा हमारे पास और चलेगा ऐसे ही वन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन आप इसको लेकर चलेंगे, ठीक है। तो ये फेजर डायग्राम दिखाएगा हमारे पास किस तरह से ये मूव करता है। और फेजर डायग्राम हमारे पास मान लो प्योर रेजिस्टिव सर्किट है, उसमें क्या होता है याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। The pure well voltage and current are in same phase, इनके फेज डिफरेंस क्या रहेगा, अभी हमने देखा जीरो रहेगा जब प्योर रेजिस्टिव सर्किट है। फेज डिफरेंस क्या होता है, जीरो होता है। और उस केस में देखिए हमारे पास जो सिनुसॉइडल वेव होती है वो इस तरह से रहेगी, ये हमारे पास जीरो वैल्यू है, तो ये हमारे पास देखिए करंट है ना, ठीक है ना। तो ये दोनों साथ साथ चलते हैं, दोनों ही क्या चलेंगे, फेस इन फेस चलेंगे, तो इसलिए रेजिस्टेंस में क्या रहेगा, फेज डिफरेंस हमारा जीरो रहेगा। और यदि आपने फेजर डायग्राम दिखाना है, देखिए ये इस तरह से दिखाया गया, दोनों फेस टू फेस दिखाए गए हैं और ये स्ट्रेट लाइन में दिखा रहे हैं। फेस टू फेस का मतलब, या हम कई बार इसको हम ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, दोनों जो हैं यहाँ पे मान लो हमारे पास आई नॉट है और यहाँ पे we not है, यानी कि एक साइड में वोल्टेज और करंट दोनों साथ साथ चलते हैं जब प्योर रेजिस्टिव सर्किट होता है हमारे पास। क्लियर है पॉइंट। तो यहाँ से यदि हम देखें क्या बनेगा, I is equal to I sine omega T perpendicular direction में ये बनता है, और ये भी हमारे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वोल्टेज क्या बनेगी, we not या E naught sine omega T बनती है हमारे पास। और प्योर इंडक्टर के लिए वोल्टेज क्या रहेगी, एहेड रहेगी कितनी, पाई बाई टू के लिए। प्योर जो हमारे पास सर्किट होगा इंडक्टर का, उसमें करंट जो है पाई बाई टू क्या रहेगा, अहेड रहेगा, ठीक है ना। यानी कि फेज डिफरेंस कितना आ जाएगा, plus pi by two. Phase difference इसमें कितना रहेगा, प्लस फाइव बाई टू। अब देखिए इसमें देखिए हमारे पास जो करंट है देखिए पीछे चल रहा है ना, देखिए ये देखिए, और ये वोल्टेज हमारी नेक्स्ट सीरीज में हमारे पास, तो ये इस तरह से ही हमारा फिगर बनेगा। और फेज इसमें फेजर डायग्राम देखिए, ये हमारे पास क्या वोल्टेज ई एम एफ और ये क्या गया एंगल हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा देखिए यहाँ से टोटल 90 डिग्री यानी कि pi by two plus pi by two या प्लस 90 डिग्री रहेगा हमारे पास जब हम इस तरह का क्वेश्चन करते हैं। और प्योर कैपेसिटर के लिए हमारे पास क्या रहेगा, phase difference minus pi by two, इसका उल्टा हो जाएगा माइनस पाई बाई टू। और इसमें देखिए ये लैग्स करता है करंट, कितना लैग्स करता है pi by two, phase difference कितना रहेगा माइनस पाई बाई टू। और देखिए ये फिगर इसमें दिखाया गया, देखिए उसमें तो हमारे पास नीचे शुरू था ना, अब ये ऊपर से शुरू होगा हमारे पास जो ये करंट दिया गया है। और वोल्टेज ये देखिए ये क्या है इसमें दिखा रहा है इंक्रीज होगी। अब इसमें ये दी देखिए ये एंगल ओमेगा है, तो अब ये कितना है पाई बाई टू, हमें क्या करना है लीड करना है, तो ये देखिए ये लीड हो जाएगा एंटी क्लॉक डायरेक्शन में। अब रिएक्टेंस क्या होता है, non resistive opposition to the flow of AC is called reactance. The non resistive opposition to the flow of AC is called reactance. और रिएक्टेंस का फार्मूला देखिए ध्यान से, एक्स से इसको डिनोट करते हैं ई डिवाइड बाई आई, या मैक्सिमम के लिए E naught divide by I naught, और आर एम एस के लिए E R M S divide by R M S plus minus pi by two. ये हो गया हमारे पास रिएक्टेंस के लिए। और इंडक्टिव रिएक्टेंस क्या हो जाएगा, इसको हम एक्स एल से डिनोट करते हैं यानी कि ओमेगा एल, और ओमेगा की यदि हम वैल्यू पुट कर देते हैं टू पाई एफ होती है, तो ये क्या हो जाएगा टू पाई एफ एल। और कैपेसिटेंस के लिए क्या होगा हमारे पास, इसका रिवर्स हो जाएगा ओमेगा सी का वन बाई ओमेगा सी, और फिर ये हमें ओमेगा की वैल्यू पुट कर दी टू पाई सी एफ, तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास two pi C F. Impedance देखिए इसकी डेफिनेशन क्या होती है, it is defined as the effective resistance of the series L C R circuit which opposes the flow of the current through it is called the impedance. और इसको हम किससे डिनोट करते हैं, जेड से डिनोट करते हैं इम्पीडेंस को। तो इम्पीडेंस हमारे पास क्या होता है, वही E divide by I, E naught by I naught, वही है जो हमें अभी की है। फाई क्या है, is the phase difference of the voltage E relative to the current. और जब हम एल आर सर्किट की बात करते हैं या आर एल सर्किट, तो इम्पीडेंस हमारे पास क्या रहेगा, अंडर रूट में R square plus X L का स्क्वायर, और एक्स एल हमारे पास किसके बराबर होता है, ओमेगा एल के बराबर, इसलिए ओमेगा एल का स्क्वायर होगा अंडर रूट में। ये दोनों एक ही इक्वेशन है। और यदि हम एंगल निकालना हो tangent phi omega L divide by R, और फाइव क्या हो जाएगा टेंजेंट इनवर्स इधर आके omega L divide by R हो जाएगा। और यदि हम बात करते हैं आर सी सीरीज की, आर सी सर्किट की बात करते हैं, तो फिर वही हमारे पास आर स्क्वायर अंडर रूट लेके टोटल में आर स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर का सी, और एक्स सी किसके बराबर होता है वन बाई ओमेगा सी। तो वैल्यू पुट करने के बाद हमारे पास ये इक्वेशन, वही जब टेंजेंट फाइव निकालना हो तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा one by omega C R, और इस टेंजेंट को इधर लेकर आएंगे इन्वर्स निकालना हो तो ये फाइव हमारे पास आ जाएगा। और हमारे पास जब एल सी सर्किट हो यानी कि एल सी आर सर्किट होता है, ये एल सी आर सर्किट के लिए जेड इम्पीडेंस निकालते हैं अंडर रूट में R square plus इंटू में X L minus X C का स्केयर। एक्स एल क्या होता है हमारे पास, ओमेगा एल, और एक्स सी क्या होता है वन बाई ओमेगा सी, सारे का अंडर रूट करेंगे तो ये आ जाएगा एल सी आर सीरीज में। टेंजेंट फाई वही हमारे पास निकालने का फार्मूला सेम, तो टेंजेंट फाई क्या आ जाएगा हमारे पास आर। और रूट मीन स्क्वायर यानी कि आर एम एस क्या होता है हमारे पास, रूट मीन स्क्वायर या इफेक्टिव और virtual value of A C, effective value भी बोलते हैं और वर्चुअल वैल्यू भी। It is defined as that value of the direct current which produce the same heating effect in a given resistor as produced by the given alternating current when passed for <coughs> some time. यानी कि जो आर एम एस क्या होता है, इफेक्टिव या वर्चुअल या जो भी नाम आप रखते हैं R M S, it is defined as that value of direct current which produce the same heating effect, same heating effect produce करती है in a given resistor as is produced by the given alternating current when passed for the same time. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिए <clears throat> कैसे निकालते हैं हम इसको। ई आर एम एस, ई का स्क्वायर का अंडर रूट लेके यहाँ पे, और ये आई का अंडर रूट, दोनों एक ही बात है हमारे पास। और वैल्यू कैसे निकालेंगे, E divide by under root two, important है, इसको याद कर लीजिए, एक नंबर में हंड्रेड परसेंट आता है। अंडर रूट टू की वैल्यू जब पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, zero point zero zero point seven zero seven, zero point seven zero seven E naught, और परसेंटेज में सेवेंटी पॉइंट सेवन परसेंटेज। और ऐसे ही आर एम एस निकालेंगे तो इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो क्या रहेगा, zero point seven zero seven I naught, और सेम वैल्यू रहेगी। और उसके बाद देखिए R M S value are also called apparent value बोलते हैं और इफेक्टिव वैल्यू भी इसको बोलते हैं हम। आर एम एस को अपेरेंट वैल्यू और इफेक्टिव वैल्यू बोलते हैं। देखिए वाटलेस करंट क्या होता है, इंपॉर्टेंट है ये। The component of the current differing in phase by relative to voltage is called wattless current. Note कर लीजिए, the component of the current differing in phase by relative to voltage is called wattless current. ठीक है, वॉटलेस, यहाँ पे डबल एस है, ये वॉटलेस करंट बोलते हैं जिसको। आर एम एस वैल्यू देखिए, ये हमारे पास इसका ये फिगर है, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। I R M S cos phi इधर से और इधर से क्या आ जाएगा साइन फाइव, ये आ, इसका ये रिजल्टेंट हो जाएगा अलोंग, और ये क्या आ जाएगा हमारे पास, दोनों के बीच का एंगल हो जाएगा। और पावर एवरेज जब हम निकालते हैं E R M S I R M S sine phi dot cos pi by two is equal to zero. Average power क्योंकि हमारी जीरो रहती है। और जो यहाँ पे कंपोनेंट है हमारे पास I R M S sine phi, note कर लीजिए, I R M S sine phi is called the wattless current because it does not consume any power in the circuit, इसलिए इसको वाटलेस बोलते हैं क्योंकि ये कोई भी पावर कंज्यूम नहीं करता एसी सर्किट में। Peak E M F in a rotating coil generator, generator जब रोटेट करता है तो पीक ई एम एफ क्या होता है, ई नॉट, एन बी ए ओमेगा, याद कर लीजिए N B A omega. Transformer की जब हम बात करते हैं तो V S divide by V P, S क्या है primary voltage in secondary, V P primary में, N S number of turn in secondary divide by N P number of turn in primary, P का मतलब प्राइमरी और एस का मतलब सेकेंडरी, या current in secondary divide by current in primary is equal to R. Transformer ratio भी बोलते हैं या ट्रांसफॉर्मेशन रेशो भी बोलते हैं। देखिए हमारे पास ट्रांसफार्मर दो प्रकार के होते हैं, स्टेप अप और स्टेप डाउन। जब स्टेप अप की बात करते हैं तो उसकी वैल्यू हमारे पास कितनी होती है, ग्रेटर देन वन, यानी कि N S number of turn divide number of turn in secondary coils divide by number of turn in primary coil greater than हमेशा वन। और स्टेप डाउन के लिए N S divide by N P less than हमेशा वन, ये ध्यान रखेंगे। देखिए क्वालिटी फैक्टर क्या होता है हमारे पास, क्यू, क्यू से डिनोट करते हैं और वो क्या होता है X L divide by R, और एक्स एल किसके बराबर होता है two pi F L. Value put करेंगे तो ये आ गया हमारे पास क्वालिटी फैक्टर। एक्स एल क्या है रिएक्टेंस, एफ क्या है यहाँ पे फ्रिक्वेंसी, एल क्या है इंडक्टेंस और आर क्या है रेजिस्टेंस। तो क्वालिटी फैक्टर का फार्मूला वन नंबर में मोस्टली आ जाता है, याद कर लीजिए इसको। यहाँ पर देखिए note for all AC circuit the relation holds, जो ई बाई आई है हमारे पास, यानी कि जो इम्पीडेंस है हमारे पास क्या होता है Z R in case of AC circuit containing resistance only, तो दोनों के सेम होंगे हमारे पास। और जब हम इंडक्टेंस की बात करेंगे, एल की बात करते हैं, तो वो जाता है हमारे पास एक्स एल, वो किसके बराबर होगा, एक्स एल के बराबर होगा जब हम एल की बात करते हैं। और जब हम हमारे पास ओनली सी होगा तो वो एक्स की बात, यानी कि रेजिस्टिव सर्किट में जेड किसके बराबर है, आर के बराबर, और एल वाले सर्किट में जेड किसके बराबर है, एक्स एल के बराबर, और सी वाले में एक्स सी के बराबर होता है। ये आप ध्यान रखेंगे, नोट कर लेंगे। और जब आर एल सर्किट होता है तो जेड किसके बराबर होता है, अंडर रूट एक्स एल का स्क्वायर, क्योंकि जेड क्या एक्स एल है हमारे पास। और आर सी सर्किट में एक्स सी आ जाएगा एक्स एल के स्थान पे, और एल सी सर्किट में हमारे पास ये माइनस में आ जाएगा, Z is to X L minus X C. और जब हम आर एल सी सर्किट की बात करते हैं, इनके एल सी आर सर्किट की बात करते हैं, तो जेड इम्पीडेंस क्या हो गया, अंडर रूट में आर स्क्वायर प्लस में X L minus X C का स्क्वायर, और टेंजेंट फाई हम इस तरह से निकालते हैं, X L minus X C divide by R का। और देखिए इन आर सी सर्किट, ये दोबारा फिर वही सेम हमारे पास इम्पीडेंस जब निकालते हैं, और कोस फाई क्या रहेगा, R by Z. R C circuit में हमारे पास और cos phi R by Z. L C circuit में हमारे पास जेड ये दोबारा रिपीट हो रहा है, तो फाई कितना 90 डिग्री। आर एल सी में वही और कोस फाई कितना R by Z. In all A C circuit जब तो आई एवरेज वैल्यू क्या होता है ई वी बाई जेड। देखिए पावर फैक्टर क्या होता है हमारे पास, true power divide by apparent power, और अपरेंट पावर क्या होती है ई वी इंटू आई वी, ये कोस फाइव के बराबर होती है, पावर फैक्टर कोस थीटा होता है हमारे पास। और फार्मूला क्या बनेगा मैथमेटिकली, आर बाई जेड।
Is equal to R और जेड की वैल्यू क्या होती है हमारे पास, अंडर रूट में आर स्क्वायर, जेड का मतलब इम्पीडेंस, तो under root R square plus में X L minus X C का होल स्क्वायर। पावर फैक्टर यानी कि कोस फाई किसके बराबर होता है, आर बाई जेड, यानी कि रेजिस्टेंस ओवर इम्पीडेंस। और देखिए power factor for R C circuit formula ये हमारे पास R G R divide by Z, और जेड जब हम इसकी बात करते हैं आर सी की, तो आर सी में ये इम्पीडेंस की वैल्यू है, तो इसलिए अंडर रूट में R square plus one by omega square C square. और जब आर एल सी सर्किट की बात करते हैं फार्मूला वही आर बाई जेड, और जेड आर सी एल के लिए ये होता है हमारे पास ओमेगा एल डिवाइड बाई ये हमारा देखिए आर स्क्वायर प्लस इंटू में omega L minus one by omega C का होल स्क्वायर। चोक कोयल की होती है, देखिए ध्यान से इंपॉर्टेंट है हमारे पास ये भी। An inductive coil used for controlling alternating current वो self inductance is high and resistance negligible is called choke coil. जैसे हमारी मोटरसाइकिल गाड़ियाँ होती है उसमें चोक लगी होती है ना, तो उसका काम क्या है, इंड्यूस हाई, वो self inductance is very high and resistance negligible, उसको चोक कोयल बोलते हैं हम, ठीक है ना। Power factor of this coil is approximately zero होता है इसका पावर फैक्टर क्या होता है, जीरो, और it control the current without consuming any power, तो ये पावर को कंज्यूम नहीं करती। तो ये था हमारे पास आज का जो टिक, टिक्स एंड ट्रिक्स का वीडियो, और जो इम्पोर्टेंट फार्मूले थे हमने एक ही चैप वीडियो में अपना पूरे का पूरा लेसन रिवाइज किया है, तो आपने लेसन का पूरा आनंद लिया होगा। तो चैप्टर को रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि जब तक आपको ये फार्मूले रिवाइज नहीं होंगे तब तक चैप्टर नहीं आएगा आपको। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए जल्दी हाजिर होंगे, तब तक हम लेते हैं इजाज़त। जय हिंद।